जैसा कि हम लोग अपने डेली लाइफ में डील करते हैं स्टॉक मार्केट में, और अगर हम लोग स्टॉक मार्केट में डील करते हैं तो हमने सुना होगा CDSL और NSDL का नाम। तो CDSL की बात करें तो it is Central Depository Service India Limited and NSDL is National Securities Depository Limited. तो क्योंकि कुछ लोगों ने शायद इसका नाम नहीं सुना हो या इसके बारे में बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं हो, तो थोड़ा सा हम लोग चलेंगे हिस्ट्री की तरफ, जहाँ से हमें चीज़ें जो है वो बहुत क्लियर हो जाएगी कि ये जो दो टर्म्स हैं वो यूज़ क्यों किए जाते हैं। तो जब CDSL स्टैब्लिश हुआ था 1999 में, उसके पहले जो हमें जब हम स्टॉक मार्केट में डील करते थे तो एक काफ़ी बहुत ही लंबा चौड़ा एक प्रोसेस हुआ करता था। जब भी हमें कोई ट्रांजेक्शन करना है या फिर हमें स्टॉक में इन्वेस्ट करना है तो उसके लिए हमें ब्रोकर से कनेक्ट करना पड़ता था, वो एक्सचेंज से कनेक्ट करते थे एंड उसके बाद काफ़ी सारा पेपर वर्क भी इंक्लूडेड था उसमें। और जब भी हम लोग जब भी कभी इन्वेस्टमेंट करते थे तो उसके लिए हमें एक फिजिकल आप कह सकते हैं कि सर्टिफिकेट मिलता था और उस फिजिकल सर्टिफिकेट को मेंटेन करना या उसको ऑर्गेनाइज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम हुआ करता था उस टाइम पे एंड उसमें काफ़ी सारे पेपर वर्क भी इंक्लूडेड थे, तो बहुत ज़्यादा दिक्कतें आया करती थी। और यहीं पे इवोल्यूशन हुआ था Demat अकाउंट का, जहाँ पे आपके जितने भी इंफॉर्मेशन है शेयर्स से रिलेटेड या सिक्योरिटीज़ से रिलेटेड वो सारे ही आपके इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में इसमें सेव होने लगे। और यहाँ पे आपके लिए ये ईजी हो गया कि आपके जितने भी स्टोर होते हैं डेटा वो बहुत ईजीली एक्सेसिबल है आपके लिए और इतना ज़्यादा बहुत आपको मैनेज करने की या ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत नहीं है। अब अगर बात करें जो Demat अकाउंट है वो भी कंपलसरी है अगर आप कभी भी स्टॉक मार्केट में डील करना चाहते हो, ट्रांजैक्शन करना चाहते हो इसके लिए। तो वहीं पे इन दोनों चीज़ों की आप कह सकते हैं कि इंट्रोडक्शन हुआ था NSDL and CDSL का। और जो डिपॉजिटरीज होते हैं वो डिपॉजिटरीज सारे जितने भी आपके सिक्योरिटीज़ होते हैं उसको इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में अपने पास सेव करते हैं और इसी वजह से हमें जो है वो Demat अकाउंट भी चाहिए होता है। तो आज हम इसी वजह से बात करने वाले हैं सबसे पहले CDSL के बारे में। NSDL अभी इसका आपको IPO बहुत ही जल्द लॉन्च होगा, बट अगर CDSL है अभी मार्केट में तो हम लोग CDSL के ऊपर बात करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे लोगों ने इस पर भी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। तो उसके बेसिस पे हम लोग देखेंगे कि क्या है उनके जो अभी इन्वेस्टमेंट है करंटली, उनसे उनको अभी एग्जिट करना चाहिए, प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर होल्ड करना चाहिए। तो वीडियो को आप आखिरी तक ज़रूर देखें। इन केस अगर आपको वीडियो अच्छा लग जाता है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर ज़रूर करें एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें। और CDSL ऐसा है फर्स्ट डिपॉजिटरी सिस्टम जो कि almost three three crore active demat account अभी तक ओपन कर चुका है। अब इसके हम लोग बात करेंगे फंडामेंटल्स एंड टेक्निकल के ऊपर और फिर आखिरी में चलेंगे चार्ट के ऊपर। तो अगर यहाँ पे एनालिस्ट की राय मानते हैं अभी करेंटली तो 75% एनालिस्ट आपको इसमें बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं। साथ ही अगर इसके हम लोग बात करें रिटर्न्स के ऊपर तो रिटर्न्स आपको बहुत ही बेहतरीन नज़र आ रहे हैं। थ्री इयर्स की बात करें 233% के आसपास, टू इयर्स में 348% एंड वन ईयर में 268%। और वहीं अगर देखें six month, three month, one month या फिर YTD that means January 21 से लेके अभी तक, तो भी आपको जो परसेंटेज है काफ़ी अच्छे देखने को यहाँ पे आपको मिल रहे हैं।
अब यहाँ पे इसके वैल्यूएशन पे भी बात करते हैं तो ईपीएस आपको यहाँ जो नज़र आ रहे हैं वो 15 के आसपास देखने को मिल रहे हैं। इंडस्ट्री पी इज़ 56 और जो स्टॉक पी है वो 64 है। That means आपको थोड़ा सा भी ओवर वैल्यूड प्राइस पे ये शेयर मिलने वाला है। बट वही चीज़ आगे देखेंगे क्या इसमें अभी प्रॉफिट बुकिंग आ रही है या फिर हमें क्या करना चाहिए। बाकी डिलीवरेबल्स की बात करें तो 47 परसेंट की डिलीवरी हुई थी इसमें फ्राइडे के दिन। इसमें अगर हम लोग बात करें इनकम ग्रोथ परसेंटेज की तो आपको जो परसेंटेज है वो अच्छे नज़र आ रहे हैं, जैसे कि फाइव इयर्स में फोर्टीन परसेंट, थ्री ईयर्स में इलेवन परसेंट, वन ईयर में आपको थोड़ा सा डिप मिल रहा है, बट फिर भी नंबर्स जो है परसेंटेज जो है वो बुरे नज़र नहीं आ रहे हैं, टेन परसेंट के आसपास दिख रहा होगा। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें, एक साल में आपको यहाँ पे भले ही डिप देखने को मिला है, बट फाइव ईयर्स की बात करें तो फाइव ईयर्स में सेवनटीन परसेंट के आसपास हुआ करता था। थ्री ईयर में भी हमें थोड़ा जो नंबर्स है या परसेंटेज कह लें वो आपको यहाँ पे थोड़ा कम देखने को मिल रहा है। आरओई की बात करें तो ROE should be fifteen to twenty, but यहाँ पे आपको एक साल में फिफ्टीन के आसपास भी नहीं दिख रहा है, ये फिफ्टीन नहीं फोर्टीन यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो फिफ्टीन के आसपास ही आप कह सकते हैं इसको। बाकी थ्री इयर्स की बात करें तो फिफ्टीन है एंड अगर फाइव ईयर की बात करें तो सिक्सटीन के आसपास आपको परसेंटेज जो है वो नज़र आ रहे हैं। आरओसीई की बात करें तो आरओसीई आपको यहाँ पे ठीक ठाक से दिख रहे हैं वन ईयर में, क्योंकि वन ईयर में सेवनटीन परसेंट और थ्री और फाइव ईयर्स की बात करें तो फिर भी आपको ट्वेंटी परसेंट के लगभग देखने को मिल रहे हैं। अब अगर इसके फाइनेंशियल्स पे नज़र डालते हैं, चार साल के नंबर्स पे बात करेंगे जहाँ पे 2018 से लेके 2019, अ, 2021 तक के नंबर्स होंगे एंड यहाँ पे जितने नंबर्स हैं आपको वो करोड़ में नज़र आ रहे हैं। बात करें सेल्स के नंबर्स की तो 188 करोड़ से लेके आपको 344 करोड़ तक का जंप दिखा है इस चार साल में। वहीं अगर देखते हैं इन दो साल में डिफरेंस, जैसे कि मार्च 20 से और मार्च 21 के बीच के डिफरेंस, तो आपको 53% तक का जंप नज़र यहाँ पे आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी आपको बढ़ते हुए दिखे हैं, जैसे कि आप देख सकते हो 103 करोड़ से 114 करोड़ एंड उसके बाद आपको थोड़ा सा डिप देखने को मिला है, बट उसके साथ ही आपको काफ़ी अच्छा खासा एक परसेंटेज चेंज या आप कह लें नंबर भी आपको चेंज होता हुआ दिखा है मार्च 21 में। तो परसेंटेज वाइज बात करते हैं तो 87% के आसपास आपको यहाँ पे जंप नज़र आ रहा है। अब बात करेंगे इसके क्वार्टर बेसिस के जो फाइनेंशियल्स हैं उसके ऊपर। अब हम लोग देखते हैं क्वार्टर बेसिस के जो रिजल्ट रहे हैं या फाइनेंशियल्स कह लें उसके ऊपर। तो जून 20 से लेके हम लोग मार्च 21 तक की बात करें, अगेन आपको जो नंबर्स हैं वो करोड़ में देखने को मिलेंगे। सेल्स की बात करते हैं तो सेल्स के जो नंबर्स हैं वो आपको 65 करोड़ से होता हुआ ये आपको 103 करोड़ के आसपास देखने को मिला है। बीच में भले ही एक डिप आपको दिख रहा होगा दिसंबर 2020 में, बट वैसे आपको बढ़ता हुआ दिख रहा है। अब अगर यहाँ पे परसेंटेज चेंज की बात करें तो 20% के आसपास आपको जंप नजर आ रहा होगा। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 46 करोड़ से लेके 49 करोड़, देन 54 करोड़ और आपको एक छोटा सा यहाँ डिप देखने को मिल रहा है जो कि माइनस फोर परसेंट के आसपास का ये डिप नज़र आ रहा है। तो आपने देखा ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तो काफ़ी अच्छे परसेंटेज हम लोगों को नज़र आए हैं। वहीं अगर बात करें हम लोग क्वार्टर बेसिस पे तो सेल्स के नंबर्स तो हमें सेल्स के परसेंटेज अच्छे दिखे हैं, बट यहाँ पे आप कह सकते हैं कि जो नेट प्रॉफिट है वो आपको डिक्लाइन में देखने को मिल रहा है। बात करें अगर यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के ऊपर तो मैक्सिमम आपको दिख रहे होंगे जो नंबर्स हैं परसेंटेज वाइज, ये आपको पब्लिक के पास इनकी होल्डिंग ज़्यादातर नजर आ रही है। 38% DII के पास, 33% प्रमोटर्स के पास आपको 20%, FII की बात करें तो 8% के आसपास की इनके पास होल्डिंग्स दिख रही होंगी। प्लेज की बात करते हैं तो यहाँ पे किसी भी तरह का कोई प्लेज नज़र नहीं आ रहा है। साथ ही नज़र डालते हैं जो म्यूचुअल फंड के इन्वेस्टमेंट्स है उसके ऊपर, तो आपको Parag Parikh flexi cap fund direct growth 3.14 के आसपास की इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट आपको नज़र आ रही होगी। Canara Robeco small cap fund direct growth 2.23, Nippon India small, HDFC capital builder and Axis growth opportunity fund direct growth. बाकी आपको परसेंटेज जो है यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे। अब बात करते हैं इसके चार्ट के ऊपर, तो वन वीक के टाइम फ्रेम में हम लोग बात करेंगे जहां हर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आएगा। बात करें अगर प्री कोविड के जितने भी ईयर्स थे उसकी, तो आप यहाँ देखेंगे काफ़ी कंसोलिडेट करता हुआ ये शेयर आपको नज़र आ रहा है काफ़ी टाइम से, पिछले जो भी 2020 का टाइम था उससे पहले। उसके बाद आपको 300 पे ये शेयर जो है ट्रेड करता हुआ दिखा था एंड उसके बाद जो है वो आपको डिप में 175 पे ट्रेड करता हुआ दिखा। बट उसके बाद की बात करें जो आप कह सकते हैं कि एक अच्छा खासा अप ट्रेंड में ये शेयर गया है, जो कि 984 के आसपास का इसने, अ, जो है अभी आप कह सकते हैं कि, अ, हाई टच किया है और अभी इसका करंट प्राइस भी यही निकल के आ रहा है 984। अब हम लोग बात करते हैं कि इस शेयर में आगे क्या होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास I think इसकी होल्डिंग्स होगी, तो उनको लग रहा होगा कि अब हमें इसके बाद क्या करना चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से ये अपने जो सारे EMA हैं उसके ऊपर आपको सस्टेन करता हुआ काफ़ी लंबे टाइम से नज़र आ रहा है। तो काफ़ी बुलिश आप कह सकते हैं, बुलिश कैटेगरी में ये शेयर जो है वो जा चुका है। चलते थोड़े से छोटे टाइम फ्रेम के ऊपर, जहाँ पे हम लोग देखेंगे कि क्या है इसके लेवल्स एंड टारगेट्स। अब हम लोग वन डे के टाइम फ्रेम पे बात करते हैं, जहाँ पे हर एक कैंडल आपके वन डे को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है। तो जैसे कि आपने देखा काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें एक अप ट्रेंड आया है और काफ़ी टाइम से ये शेयर आपको भागता हुआ ही दिख रहा है। अब अगर बात करें रीज़न इसके पीछे की, तो आप सोच सकते हैं कि लोग उस टाइम पे जो कोविड का, अ, टाइम था, लोगों ने घर बैठे जो है वो इन्वेस्टमेंट किए हैं, जिनके पास भी जितना नॉलेज गेन करके, और काफ़ी अच्छे खासे, अ, आप नंबर्स में देखेंगे कि, अ, अच्छे खासे लोगों ने इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है, नॉलेज गेन किया है साथ ही साथ, और उसी के चक्कर में जो भी है वो CDSL का जो शेयर है वो बढ़ता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। May be other reasons are also there, but एक रीज़न आपको ये भी है। बाकी अगर बात करते हैं वन डे पे, तो आप देखेंगे ये शेयर अभी भी आपके जो सारे EMA है, डे EMA, उसके काफ़ी ऊपर आपको सस्टेन करता हुआ दिख रहा है। एक आप देख सकते हैं कि 2-3 दिन इसमें एक आप कह, कहेंगे कि, अ, इसमें बाइंग इनिशिएट होता हुआ दिखता है आपको। उसके बाद कुछ टाइम आपको 4-5 दिन के लिए, 6 दिन के लिए एक कंसोलिडेशन फेज में जाता हुआ दिखता है शेयर। उसके बाद अगेन आप सेम पैटर्न आपको हर जगह पे यहाँ नज़र आ रहा होगा, आप देख सकते हैं क्लियरली। जैसे कि यहाँ पे 3 दिन के लिए शेयर चला है, उसके बाद आपको एक थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग के बाद इसमें आपको कंसोलिडेशन फेज वैसे ही देखने को मिल रहा होगा। अगेन आपको यहाँ पे जो चीज़ें हैं सेम नज़र आ रही है। अब अगर बात करते ये जो शेयर है आपको आने वाले टाइम में ये कहाँ तक आता हुआ दिख सकता है, क्योंकि अगर हम लोग यहाँ पे भी बात करते हैं तो ये दो दिन में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को नज़र आ रही है। तो आने वाले दिन में ये हो सकता है आपको नज़र आ सकता है 924 के आसपास। अगर 924 के के नीचे अगर ये ब्रेकआउट देता है तो ये 879 अदरवाइज 760 भी आपको आता हुआ दिखेगा। तो बी प्रिपेयर्ड कि अगर आपको इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप चाहें तो आप कर सकते हैं उस टाइम पे। और अगर ये 924 के ऊपर अभी रिवर्सल एक बार देता है तो आपको आने वाले टाइम में जो है वो 1078 अदरवाइज आपको ये 1150 के आसपास भी जाता हुआ दिख सकता है। तो आप दोनों तरफ के लिए आप रेडी रह सकते हैं कि अगर यहाँ से रिवर्सल होता है, क्योंकि जैसा पैटर्न समझ आ रहा है यहाँ पे कि ये नीचे की तरफ तो आपको थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई है, बट वापस से हो सकता है कि ये यहाँ से रिवर्स हो जाए 924 तक आके। यहाँ से अगर रिवर्स होता है तो बेशक है कि ये आपको आने वाले दिनों में ये दो नंबर्स जाते हुए दिखेंगे। बाकी ये आपके टाइम होराइजन पे या टाइम फ्रेम पे डिपेंड करता है कि आप कब तक इसको होल्ड कर रहे हैं और आप किस तरीके से आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, ट्रेडिंग करना चाह रहे हैं, आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाह रहे हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। बाकी जो भी हो आप अपने एक बार फाइनेंशियल एडवाइजर से कनेक्ट करें, साथ ही जो अपनी रिसर्च होती है, जो अपनी एनालिसिस होती है, वो भी करना ना भूलें। तो चलिए आई थिंक आज के वीडियो में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है शेयर के बारे में। कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी हम आपसे मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कर लें। चलिए फिर thank you and take care.